हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? डॉक्टर drshubhskitchen में आज आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले बहुत ही स्पेशल डिश जो आपके बहुत ही पसंदीदा है, अहमदाबाद का दाल पकौड़ा या उसे राम लड्डू भी बोलते हैं। मूंग दाल के पकौड़े ही है और इसे तेल में तला जाता है और तेल में तलने के कारण ये बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। हाँ दोस्तों, लेकिन हमारा चैनल जो है हेल्दी डिश दिखाने के लिए हमने आपको बोला है, तो हम क्या करेंगे, इस डिश को थोड़ा सा ट्विस्ट देंगे, यानी एक चीज़ जो है हेल्दी तो रहे ही और आपका स्वाद भी है वो भी बरकरार कर रखे। तो मैं इसे थोड़ा एक अलग तरीके से बनाने वाली ही, तो आप ये वीडियो ज़रूर एंड तक देखिए। पकौड़ा बनाने के लिए हमें लगने वाले है मूंग की धुली हुई दाल, मैंने 1 कप ली है और मूंग की जो छिलके वाली दाल है वो आधा कप ली है। जो ट्रेडिशनल स्टाइल से बनता है ये दाल का पकौड़ा, इसमें जो है हरी वाली दाल, जो है हरी छिलके वाली दाल ही यूज़ होती है, उसको भिगाया जाता है और उसके छिलके निकाल दिए जाते हैं। वैसा ना करते हुए मैं पूरा छिलके वैसे के वैसे रखने वाली हूँ और थोड़ी दाल मैंने सादी वाली यानी बिना छिलके की भी ली है, जिसे मूग मोगोर भी बोलते हैं। तो हम दोनों मिला के इस डिश को बनाने वाले हैं। तो इस दोनों दालों को हमें अच्छे से 1-2 पानी से धो लेना है और धोने के बाद कम से कम 4 से 5 घंटा भिगो के रखना है। मैंने पहले से ही दाल भिगा के रखी है आपको दिखाने के लिए। ये ऑलरेडी 5 घंटे भीग चुकी है और ये छिलके वाली दाल भी ऑलरेडी 5 घंटे भीग चुकी है। तो एक्चुअली इसको रगड़ के इसका जो दाना है, ये छिलका है, इसे निकाला जाता है, लेकिन मैं ऐसे ही रखने वाली हूँ। क्यों ऐसे करने वाली हूँ? क्योंकि छिलके में बहुत ही ज़्यादा विटामिन्स है, स्पेशली ग्रीन छिलके में जो है B12 की मात्रा बहुत ज़्यादा रहते है, फोलिक एसिड रहता है जो हमारे शरीर के लिए बेहद फ़ायदेमंद है, इसलिए मैं उसे निकालना नहीं चाहती हूँ। तो हम उसको उसी से साथ छिलके के साथ ही यूज़ करेंगे। तो पहले हम इसके लिए और कुछ मसाले डालने वाले हैं, उसकी तैयारी करेंगे। तो मसाले बनाने के लिए मैं एक मिक्सी के पॉट में थोड़ा सा हरा धनिया, 1 इंच इतना अदरक का टुकड़ा, 3-4 हरी मिर्च, आपको कितना तेज़ पसंद है उसके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, थोड़ा सा कड़ी पत्ता और 1 चम्मच साबुत धनिया बीज इसे डाल देंगे और मैं इसे दरदरा पीस लूँगी। दरदरा पीसने के लिए मैं बस पल्स बटन दबा के इसे पीसने वाली हूँ।
हमने इसे दरदरा अच्छे से पीस लिया है। मैं बर्तन में निकाल लेती हूँ और इसी बर्तन में हम अभी दाल जो है 2-3 बैच में पीस लेंगे। लेकिन एक करना है हमें, दाल में थोड़ा भी पानी नहीं रखना है। पानी रखेंगे तो दाल अच्छे से निकलेगी नहीं, ये वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाएंगी। वैसे हम नहीं चाहते, हमें थोड़ी सी दरदरी दाल चाहिए। तो मैं पानी नीचे रहने दूंगी। दाल को बारीक करते वक्त भी हम पल्स का बटन ही ज़्यादा यूज़ करेंगे। दाल की पहली बैच पीस चुकी है, ये दरदरी है। ऐसे ही मैं बाकी सभी बची हुई दाल कर लूँगी। दाल पीसते वक्त कुछ दाल जो है इंटैक्ट रहती है, अगर नहीं पीसी जाती तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उससे तो और भी अच्छा स्वाद आता है। सभी मूंग दाल पीस के तैयार है। अभी हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। वैसे में ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने ऑलरेडी पेस्ट डाल चुके हैं। अभी मैं इसमें डालूंगी आधा चम्मच जीरा, एक चुटकी हींग। हींग इसलिए डालना है कि बहुत लोगों को कोई भी प्रोटीन का जो पदार्थ पेट में गैस होती है तो वो गैस ना बने, इसलिए हींग डालनी है। काली मिर्च है भी थोड़ा सा नमक डालेंगे, स्वादानुसार नमक डाल सकते हैं। मैं करीबन 1 चम्मच इतना नमक डाल रही हूँ, आप आपके स्वाद के हिसाब से डालिए। और 1 चुटकी हल्दी डालेंगे। अभी पहले मैं सब मिक्स कर लेती हूँ स्पून से, बाद में मैं इसे हाथ से फेंटूंगी। और कम से कम हमें 10 मिनट, 5 से 10 मिनट फेंटना है, क्योंकि उससे ये बहुत लाइट होगा आटा और बाद में हमारे जो राम लड्डू या अहमदाबादी पकौड़ा बोलते हैं वो बहुत ही फ्लफ़ी होगा, बाहर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट बनेगा। आपको मूंग के दाल के फ़ायदे पता है क्या? मूंग दाल जो है एनीमिया से बचाती है। इसके जो स्किन है उसमें बहुत सारा फोलिक एसिड और B12 रहता है, इसके कारण जो है वो आपको एनीमिया से बचाती है। ये ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल करती है। इसमें कुछ ऐसे तत्व है जो एंटी कैंसर प्रॉपर्टी के हैं, इसलिए कैंसर से बचा जाता है। वेट लॉस करने के लिए मदद करती है और इससे शरीर से टॉक्सिन्स निकालने की भी इसमें बहुत अच्छी कैपेसिटी है। इसके छिलकों में जो फाइबर रहता है, ये फाइबर के कारण जो कब्ज़ होती है लोगों को, वो कब्ज़ नहीं होती है। कब्ज़ से राहत दिलाने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और इसमें जो है ना एक पेपिसाइड मिलता है, वो जो है ब्लड प्रेशर जो है उसको कंट्रोल में रखता है। अगर आप हाथ से बहुत देर नहीं कर सकते तो आप बीटर ले सकते हैं।
अब मेरा ये जो बैटर है मैंने 5 से 6 मिनट तक अच्छे से फेंटा है, तो अभी ये लाइट और फ्लफ़ी हो गया है। अभी इसके हम राम लड्डू बनाएंगे। हम तलने वाले बिल्कुल नहीं है। तो देखिए क्या करने वाले हैं, वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखिए, आपको हर स्टेप में नई चीज़ें कुछ मिलने वाली है। हम क्यों नहीं तलने वाले हैं पता है? क्योंकि कोई भी डीप फ्राई करते हैं चिप्स तो उसमें कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, ट्रांस फैट बढ़ता है शरीर में, जो आर्टरीज यानी हमारी रक्तवाहिनियाँ रहती है उनको कड़ी बना देती है, इसलिए हार्ट को सर्कुलेशन कम होता है। तो अगर हम उससे बचना है हमें, तो हम ज़्यादा करके तली हुई चीज़ खाने से बचना चाहिए। तो मैं
लास्ट में हम इसमें एकदम फाइन चॉप प्याज डालेंगे, एकदम लास्ट में, और बनाने के जस्ट पहले डालना है। वो इसलिए क्योंकि हम तेल में नहीं तलने वाले हैं, तो हो सकता है कि थोड़े रूखे लग सकते हैं हमारे ये जो पकोड़े हैं, तो वो रूखे ना लगे, प्याज से उसको एक जो है मॉइस्चर मिलता है। और पहले से, बहुत पहले से अगर आप उसमें प्याज डाल के रखेंगे तो पानी छूट सकता है, और जो हमें आटा पतला भी नहीं चाहिए। तो अभी मैं जस्ट डालूंगी और इमीडिएट ही बनाऊंगी।
नॉन स्टिक वाला है उसमें हम हल्का सा तेल डालेंगे और उसमें हम पकोड़े बनाएंगे। हमें क्या करना है, इसको प्री सीजन करना है। प्री सीजन यानी एक कोई तो प्याज लीजिए, उसको तेल में उसको थोड़ा सा काट लीजिए इस तरीके से, और एक फोर्क के सहाय से उसको ऐसे चुभा दीजिए। फिर तेल में डिप करके हर गोल में ऐसे घुमा लीजिए। इससे क्या होगा कि आपको पहली बार थोड़ा थोड़ा सा ज़्यादा तेल लग सकता है, फिर भी तलने का बिल्कुल नहीं, और बाद में बिल्कुल ही नहीं लगेगा। मीन्स एकदम जस्ट थोड़ा सा डाला, नहीं डाला उतना। कुछ लोग तो इसको ज़ीरो ऑयल में भी बना सकते हैं जिनको बिल्कुल ही ऑयल नहीं खाना है, लेकिन हल्का सा ऑयल लगाने से स्वाद अच्छा आता है। तो हम ऐसे कर लेंगे और अच्छे से गर्म होने देंगे। बिना गर्म हुए हमें इसमें नहीं मिलाना है। अच्छे से अप्पे पात्र अच्छे से गर्म हुए बिना अगर आप उसमें आटा डालेंगे तो यहाँ पे चिपकने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। हार्ड स्टोन का भी एक अप्पे पात्र है, मैं आपको दिखाती हूँ, उस पर भी मैं कुछ बनाने वाली हूँ। ये है हार्ड स्टोन का बना हुआ अप्पे पात्र। इसमें जो बनता है बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट रहता है, लेकिन ये मिलने के लिए बहुत कठिन है। अगर आपको कहीं अवेलेबल होता है तो आप ज़रूर इसे परचेज़ करिए। मेरा अप्पे पात्र अच्छे से गर्म हो चुका है। अभी मैं इसमें हल्का हल्का तेल डालूंगी, एकदम ही थोड़ा सा, या आप ब्रश के सहायता से भी लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने कितना कम डाला है। और इसमें हम ये छोटे छोटे पकौड़ियाँ डालेंगे। हमें अप्पे इतना फुल नहीं भरना है, हमें पकौड़ी के साइज़ का ही निकालना है।
और इसमें एक एक ड्रॉप ऊपर से थोड़ा तेल डालेंगे, जस्ट एक ड्रॉप, इससे ज़्यादा नहीं। यही आटा मैं जो स्टोन वाला है अप्पे पात्र उसमें भी डाल देती हूँ। हमें इसे तेज़ आंच पे बिल्कुल नहीं होने देना है, मंद आंच पे ब्राउन होने तक, एक साइड से ब्राउन होने तक होने देना है। फिर हम इसे पलट लेंगे। करीबन 2 मिनट लग चुके हैं हमें एक साइड होने के लिए। जब ये साइड से ब्राउन दिखना लगता है तब आप उसको पलटिए। पहले हम सेंटर से पलटेंगे क्योंकि सेंटर में ज़्यादा हीट रहती है। फिर से एक एक ड्रॉप तेल डाल देंगे, एक ही ड्रॉप, ज़्यादा नहीं डालने वाले हैं हम। दूसरी साइड से भी 2 मिनट हो चुके हैं, अभी हम इसे निकाल लेंगे। किसी फोर्क के सहायता से मैं निकाल लेती हूँ। देखिए कितने अच्छे बने हैं। इस साइड के जो है ये स्टोन के अप्पे पात्र पे बने हुए हैं। इनका कलर ज़्यादा सुनहरा आता है और ये स्वादिष्ट भी ज़्यादा लगते हैं क्योंकि वो नेचुरल है, इसमें कोटेड है। तो अगर आपको कहीं स्टोन का मिलता है अप्पे पात्र तो आप ज़रूर खरीदिए उसे। तो चलो हम इसे प्लेटिंग की तैयारी करते हैं।
देखिए कितने बेहतरीन कलर के दिख रहे हैं। आप देख सकते हैं ऊपर से जो है डार्क ब्राउन कलर है, गोल्डन ब्राउन, और अंदर से एकदम जालीदार है, सॉफ्ट सॉफ्ट, बहुत ही सॉफ्ट है। ये सॉफ्ट क्यों हुए हैं? हमने जितने बार ज़्यादा देर फेंटा है ना उसके कारण ही इतने सॉफ्ट बने हैं। और पुदीने की चटनी है और ये मीठी चटनी है। इन दोनों चटनियों की मैंने रेसिपी की मैंने link दी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप ज़रूर इसे देखिए। और एक हेल्दी टाइप के अहमदाबादी पकोड़े या राम लड्डू आप ट्राई करना तो बनता है। हाँ फ्रेंड्स, ट्राई करिए, तैयार करिए और मुझे कमेंट करके बताइए। और अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए।